ये कह रहा है कि two waves are represented by the equations y1 this y2 this, where x is in meter and t in second, the phase difference between them. Phase difference का मतलब मैं तो सीधे सीधे बताता हूँ बच्चे, phi one minus phi two ऐसे याद करते हैं, इतना माथा पच्ची ना करो, बस साइन के अंदर जो है ये और ये इसको सेपरेट करते हैं। लेकिन क्या लेकिन भैया, दोनों या तो साइन में हो या तो दोनों कॉस में हो, ये चीज का ध्यान रखे रहना। तो एफएचएम में भी मैथ यूज हो रहा है, इसमें भी थोड़ा बहुत मैथ यूज हो रहा है, तो ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना है। अक्सर इसमें जो मैथ यूज हो रहा है बस ज्यादा नहीं यूज हो रहा है, इतना मैं यहाँ नोट लिखता हूँ। मैंने कई बार बता चुका हूँ कि मैं ऑलरेडी मैथ की प्लेलिस्ट बनाया हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैथ अच्छे से सीखना चाहते हैं तो एक बार स्पीड में करके उसे देख लीजिए। इसी साल आप एक सीट लाइए, टाइम क्यों वेस्ट करेंगे, है ना। देखिए अगर हम बात करेंगे यहाँ पर, ये हमारा फर्स्ट कोऑर्डिनेट होता है, ये सेकेंड कोऑर्डिनेट होता है, ये हमारा थर्ड और ये हमारा फोर्थ होता है। ये जीरो है, ये 90 है और ये हमारा 180 है, ये हमारा 270 है, फिर यहाँ आएगा तो 360 हो जाएगा। ऐसे मैं गया हूँ, ध्यान रखे रहिएगा। तो इसमें अगर मैं मैथ की बात करें तो इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आइडेंटिटी जो होता है ऑल पॉजिटिव, इसमें सिर्फ साइन थीटा होता है, इसमें क्या होता है टेन थीटा होता है, इसमें क्या होता है कॉस थीटा होता है। मेरी बात से सहमत हो? साइन थीटा है यानी कोसेक थीटा उसके साथ आएगा, टेन थीटा है यानी कॉट थीटा उसके साथ आएगा, कॉस थीटा है तो सेक थीटा इसके साथ आएगा, सीधी सी बात। अच्छा, हमको क्या करना है, आपको ये थोड़ी सी मैथ सीखना है। साइन पता है 90 प्लस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, पता है, आप इसे यूज कर सकते हैं, सीधी सी बात। जब भी आप साइन 90 प्लस थीटा करेंगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा जी, कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, सिंपल। तो आपको करना क्या है यहाँ पर, आ, इसे कॉस को जो है हम ऐसा लिख सकते हैं, मैं यहाँ दोनों इक्वेशन आपको लिख के बताता हूँ। पहले वाले इक्वेशन में है y one equal to A sine omega t plus k x plus zero point five seven, ध्यान से समझिएगा। और y टू की वैल्यू मैं डायरेक्ट कन्वर्ट कर रहा हूँ, कॉस की जगह मैं साइन लिख रहा हूँ, तो ये हो जाएगा A sine omega t plus k x, ठीक है, ये थीटा है तो 90 प्लस थीटा, तो 90 को हम लोग फिलहाल क्या लिख रहे हैं, पाई बाई टू। और एक और खास बात है इसमें याद रखे रहिएगा, जब भी वेव पढ़िएगा तो जब इसे आपको रेडियन में कैलकुलेट करने के लिए करेगा तो ध्यान रखे रहना पाई की वैल्यू 3.14 रखिएगा, 180 डिग्री मत रख दीजिएगा, नहीं तो आपका आंसर नहीं मैच करेगा, फिर आप परेशान रहेंगे, ठीक है। इसको और भी सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा ए साइन, इधर डिवाइड करके बताइए, पाई बाई टू मतलब 3.14 डिवाइड बाई टू, इसे कट करेंगे तो 1.57 आएगा, ठीक है। तो यहाँ एक बार लिखते हैं omega t plus k x plus one point five seven. अच्छा, फेज डिफरेंस का मतलब ये है कि इसके बीच में का ये जो है इसका डिफरेंस करना है। तो अक्सर बच्चा ये omega t plus k x, omega t plus k x ये तो कट ही जा रहा है, तो उसमें कुछ ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना है। तो ये इसमें से इसे सब्ट्रैक्ट करना ओरल हो जा रहा है, मेरी बात समझे कि नहीं। तो अगर आप फेज डिफरेंस निकालेंगे फाई तो 1.57 माइनस 0.57 तो ये आएगा 1.0, और ये किसमें आएगा, रेडियन में आएगा। इस चीज का ध्यान रखे रहना, डिग्री में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका अगर हम लोग आंसर टिक करेंगे तो ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।